जी हाँ, नमस्कार, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस वीडियो में। जी हाँ, आप जानेगा अपने शहर, अपने गांव, अपने कस्बे की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट। जी अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अगर आप हरियाणा जिले की मौसम की ताज़ा अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ TR NEWS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, बता दें मौसम ने ली है करवट, आज बारिश के आसार, दक्षिण पूर्वी तेज हवा ने बढ़ाई ठंड, सरसों को नुकसान का अंदेशा। जी हाँ, खबर को जानेंगे विस्तार से। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण शुक्रवार रात्रि से ही हिसार व आसपास के एरिया में मौसम में काफी बदलाव देखा गया है। जी हाँ, रात को ही हल्की हल्की बूंदी गिरने का सिलसिला जारी है। इसके अलावा दक्षिण पूर्वी हवा ने मौसम में ठंडक बढ़ा दी है। वहीं हवा की रफ्तार तेज होने के कारण कोहरा जम नहीं पाया है, जिसके कारण दृश्यता पूरी तरह से साफ तरह से साफ है। मौसम विज्ञान विभाग ने शनिवार व रविवार को हिसार व आसपास के एरिया में सिक्स एम एम की बारिश होने की संभावना जताई है। जनवरी में पांचवीं बार होने जा रही बारिश के कारण मौसम में लगातार नमी बनी हुई है, जिसके कारण सरसों की फसल को नुकसान होने का अंदेशा बढ़ गया है। हिसार में करीबन ढाई लाख हेक्टेयर एरिया में किसानों ने सरसों की फसल की बिजाई की हुई है। हवा की रफ्तार तेज होने व नमी के कारण सरसों की जड़ें उखड़ सकती हैं। इसके अलावा फूल व फलियां भी टूटकर गिर सकती हैं, जिससे पैदावार पर असर पड़ेगा। इसके अलावा ओलावृष्टि की आशंका ने भी किसानों की चिंता बढ़ा दी है। शुक्रवार को हिसार जिले में सोलह दशमलव चार अधिकतम तापमान रहा, जो सामान्य से पाँच डिग्री कम था। वहीं न्यूनतम तापमान छह दशमलव चार डिग्री रहा, जो सामान्य से एक डिग्री कम रहा। बारिश के बाद अधिकतम तापमान बारह डिग्री तक पहुंचने की संभावना जताई गई है। सोमवार से मौसम सामान्य रहने, बादलवाई छंटने व सूरज चमकने का अनुमान जताया गया है। जी हाँ, ये थी हरियाणा से जुड़ी मौसम की ताजा रिपोर्ट। मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक TR NEWS के साथ बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, जय हिंद, जय भारत।